कप प्रश्राम जी जैसे महापुरुष्ट थे ही बगवान के अवतार थे यह रावन का बद कर सकते थे और इतना ही नहीं रावन में यह बात आपको पढ़ने को मिलती है कि उसमें बाली जैसे योग्धा भी बिद्यमान थे शाष्कारगु जैसे योग्धा भी बिद्यमान थे शाष्कारगु और रावन का युद्ववा तो भी रावन हरा बाली और रावन का युद्ववा तो भी रावन हरा तो फिर वही सूत्र कि जब रावन को हराने वाले भगवान राम से पहले भी बिद्यमान थे और रावोड को हराने वालों को हराने वाले जब भगवान के ओतार के रूप में परषुनाम जी मिद्जमान थे तब Ś obese रावी की क्या वर्ष रकता और उसका उत्तर बना संकेती और वो मूल यह है कि हराने काहर्ट जो क्या है हराने का उद्देश जो क्या है कि उसका सबसे बढ़िया संकेत मिलता है बाली और रावल के प्रसंद में संकेत क्या मिलता है एक बहुत बढ़िया सूत्रा का है बाली कौन है किम्र ने बाली के रूपे अवतार दिया जन्म लिया और कियो जन्म लिया क्योंकि रम्मा ने बंदरों देवताओं को आदेश दिया कि रहाल का बद करने के लिए भगवान अवतार लेगे और भगवान ये भी अवतार लेगे तो आपका कर्तब है कि आप लोग भी बंदरों के रूप में जर्मले और भान अवतार तो उँ ध्रमल क yap we आप बंदर बने बंदर की रूप में बंदरों के चेह्न की सेभा करें और भगवान पतारे किस के वढवे तो आप लोग उनकी सेघा में समयित रहें और सेघा में समयित होकर के लंका प्राक्त्मू मिन करें और तब आँई你में रावन कुमकर्ण और लंका के राक्षिसु में थोरा है तो अन्य बंदरों के शे सकते हैं था हुरह सर्ष से धिस्टा की पथकिन को मख़ोगा के दियाँ धिती सरैद्साइए और क्यों कितने था, कि वो चाहे तो रावन को हरा सकते हैं का हुलमाल जी चाहे तो रावन को भी हरा सकते थे और हुलमाल जी चाहते तो बाली को भी हरा सकते थे पर हुलमाल जी ने न तो बाली को हराने की चेश्टा की न तो रावन को हराने की चेश्टा की बाली जो है उजिंदर के रूप मेंड़ का स्वरूप है और रामण पाप का रूप है पर हमनल की दोनों से नहीं लए रहे बाली में क्या किया बाली ने भग्मान के अutार लेने से पहले ही किस किन्दा आने से पहले ही रामण को हरा दिया इसका अगर्प्राइड किया हूँ, रामुल को यह लगा कि जो काम हम स्वेम कर सकते हैं, उसके लिए भग्वान किसका हो सकता? कि जो लोग भगवान को नहीं मांते हैं, आज भी करूर रेक्टिये से हैं कि जो ईश्वर की सत्ता को नहीं मांते हैं, ईश्वर की सत्ता पर उनका विश्वास नहीं है, तो क्या जो लोग ईश्वर की सत्ता पर विश्वास करते हैं, उन लोग बड़े काम करते हैं, और जो ल ज्ञानिक नहीं करते, क्या बड़ी से बड़ी उन्यत की हो जोना नास्तिकों के जारा पूरी नहीं हो थो, ऐसे इस्तिति में, अजर लिए कोई मान के चलता हो, कि भगवाई ना कोई बड़ा काम नहीं कर सकता है, तो यह बात नहीं हो, लेकिन भगवाई की सहाथा लेको, बस इसका हुद अभी पराय मिरा समझे नहीं हgil हो गुए है तो लिए है कि जब कोई कारिये आप यह मान के चलते हैं, करते हैं कि यह कारिया आपने किया और इस कारिय में आपको सफलता में भी तो इस कारिय के बाद दो बाते मन में आई क्या एक तो यह लगा कि यह सफलता मेरी है इस पर मेरा अधिकार है और इसका चाहे जैसा उप्योग करनों में मैं सोतंत हो और दूसरे यह गर्वाया कि मैं इतना बड़ा बुद्धमान और ग्यानवाल और जब किसी ब्यक्ति ने गिया और इसमें इश्वर का नाम ले करके किया इश्वर की पुजा करके किया तो होने के बाद अगर इसको यह भान बना रहें तो जो कुछ हुआ वो इश्वर के के पास हुआ तो कम से कम बिजय का गर्व अभिमान और दुर्पयोग की विद्धि उसमें लेए अब चाहिए इसलिए जो कारे आप श्यवर अपनी शक्ति से कर सकते उस शक्ति के दिये भी आप भगवान का श्वर्ण करें भगवान का अश्यलें तो इसमें श्यवर अपनी स्रक्षा ब वाजी में सोचा ? कि इसनी प्रतिछा करो जब स्रीरामा आवें राम के आदे के बाद लंका प्राक्तमर करें और तब राम पर विजय प्राक्ता हो और फिर उसके वज़ में एक बात और थी ? क्या ? कि श्राम आए और सिराम की सेना भी सम्मिलितव करके लंका पर मैंने आपक और विज़व होगी तो राम की विज़व होगी स्वे उनको मिलेगा मेरा नाम को ढ़ी गया यह अज्दी लेकिन अजैन मोगने क्या किया डीम्त欸 कि बाली में रामुन को हरा दिया और हराने के बाद इसको बगल में दबा लिया तो ये दबाना शब्द ये रहा है संकेतिक क्या रामुन ने बाली को दबाया और भगवाल राम ने रामुन को मिठाया और इसका अर्थ क्या है कि बुराई को दबाना सबन है और वित दभाने में आपने या ध्यान दिया, कितने दिन के लिए गूराई दभी, रामन को बाले में कितनी दिन के लिए। स्रमधने धिये। रामन की okiा रामन की आये हैे ? लाखों वर्रकु ऌर्णी और उसमें गेंगे क्या है, कि आप जैसे किसी से दावा करें, कि आज तो मैंने कोड का आउसर आया, पर कोड को मैंने दबा लिया, कि यह ऐसा आपको आउसर होता है, आपके जीवन में यह ऐसा आउसर आता है, ति यह आपने कोड कभी कभी कोई बात किसी में करदी कहेंगी, पर आपने को कोड़ को दबा लिया। पर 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 कोड़को दबा लेह के गंटे के लिए के लिए को आदेफ़ गंचे की लिए ने Advent एक लाओंने भालिएं! और उसके बाद तो रहुता ही राज जे रहा इसका अभुता है कि बस्तुता बुराई बिचाना और बात है बुराई को दबाना और बात है और दबाने का बिच्छा गर्व कि अच्छो महीने उच्छो महीने का भी उप्यों काय के लिए किया जाए बगल में दमाएं भी नहीं रहा, बगल में दमा करके बाली जो है, चारों और भूम करके क्या कर रहा था? बाली को ये लगा कि करीम मैं किसी से कहूँ कि मैंने रावों को हरा दिया है तो लोग विश्वास में करें इसे बगल में पुरॉण पत्र दमाए हुए गूम गूम करके दिखाता फिर रहा है मैंने करी लोग ऐसे होते हैं जो अपने सद्गूरों का विज्यापन बहुत करते हैं बिखाते बहुत फिरते हैं और बुराई बस्तिता है मिश्टी नहीं कवो तो केर दम जाती और उसका आर्थी है हारा भी तो कौन हारा रावन हारा और कितने दिनों के लिए हारा और अंते में बढ़ी बहुत बढ़ीया गोंगे क्या जब बाली रावन को लेके चलने लगा तो आपने बच्चों की खेल में भी एक नियम देखा होगा कि बच्चे जब खेलते हैं तो इसमें पहले तो आज तो ले ले खेले पुरानी खेलों में से स्रीम दागवत नियुक एक खेल का वर्ण लाता है जिसमें हारने वाला जो बच्चा है वो जीतने वाले को पीछ पर ढोता था दामा और स्रीकिष्ट की खेल का वर्ण आया बगवान किष्ट और अपने वित्र दामा से वो खेलने लगे खेल में हार गए तो दामा स्रीकिष्ट की पीछ पर चढ़ गए और बगवान बड़े प्रेल से दामा को डोने लगे को तो उनका घोना तो स्वाभाविक है का जब भगवान दामा के सामने हार गए तो उसका अर्थ है कि बस भगवान तो अपने भगतों के सामने सदार हा रही जाते है और जब भगवान ने दामा को पीछ पर उठा लिया तो उसका अधित्रा ये भगतों का सारा भार जो है वो भगवाल नहीं उठाते हैं वहाँ कि कि श्रु भगवाल दामारम पारिता हो का भगवाल अर्भुत रिला करते हैं तो जिए तो बाली में राउन को हरा दिया होता हरा दिया और आणने के बाद के बामनगे के पीज़ पर बाई सवार हो जाता और ऐता कि तु मुझे ड्रो हो तो तो जो विजेता दिखाई देता है, जीतने वाला दिखाई देता है, वो भी वस्तुता हारा हुआ होता है। रावण का रावणग तो बाली के जिल में पैट गया, मनों इसका संकिति का बुप्राई है। बाली की तरह हरा दिखाई का दिखाई आरवणग चले ही है, कि उल्गत गर्व करता है।